कलयुग में तेजाजी को शिव का अवतार माना गया है। तेजा जब पैदा हुए तब उनके चेहरे पर विलक्षण तेज था, जिसके कारण इनका नाम तेजा रखा गया। उनके जन्म के समय तेजा की माता को एक आवाज सुनाई दी, कुंवर तेजा ईश्वर का अवतार है, तुम्हारे साथ अधिक समय तक नहीं रहेगा। गौसेवा व खेतों में हल जोतने में विशेष रुचि रखते थे। तेजाजी ने ग्यारहवीं सदी में गायों की डाकुओं से रक्षा करने में कई बार अपने प्राण दांव पर लगा दिए थे। तेजाजी सत्यवादी और दिए हुए वचन पर अटल रहते थे। उन्होंने अपने आत्म बलिदान तथा सदाचारी जीवन से अमरत्व प्राप्त किया था। उन्होंने अपने धार्मिक विचारों से जनसाधारण को सद्मार्ग पर चलने के लिए प्रेरित किया और जनसेवा के कारण निष्ठा अर्जित की। तेजाजी अपनी मां से ससुराल पनेर जाने की अनुमति मांगते हैं। मां को अनहोनी दिखती है और तेजा को ससुराल जाने से मना करती है। भाभी कहती है कि पंडित से मुहूर्त निकलवा लो। पंडित तेजा के घर आकर पतड़ा देखकर बताता है कि उसको सफेद देवली दिखाई दे रही है जो शहादत की प्रतीक है। सावन व भादवा माह अशुभ हैं। पंडित ने तेजा को दो माह रुकने की सलाह दी। तेजा ने कहा कि तीज से पहले मुझे पनेर जाना है, चाहे धन दान ब्राह्मण को देना पड़े। वे कहते हैं कि जंगल के शेर को कहीं जाने के लिए मुहूर्त निकलवाने की जरूरत नहीं है। तेजा ने जाने का निर्णय लिया और मां भाभी से विदाई ली। अगली सुबह वे अपनी लीलन घोड़ी पर सवार हुए और अपनी पत्नी पेमल को लिवाने निकल पड़े। जोग संजोग के मुताबिक तेजा को लकड़ियों से भरा गाड़ा मिला। कुंवारी कन्या रोती मिली, छाना चुगती लुगाई ने छींक मारी, बिलाई रास्ता काट गई, कोचरी दाहिने बोली, मोर कुरलाने लगे। तेजा अंधविश्वासी नहीं थे, सो चलते रहे। बरसात का मौसम था, कितने ही उफान खाते नदी नाले पार किए। सायकाल होते होते बरसात ने जोर पकड़ा। रास्ते में बनास नदी उफान पर थी। ज्यों ही उतार हुआ तेजाजी ने लीलन को नदी पार करने को कहा, जो तैरकर दूसरे किनारे लग गए। तेजाजी बारह कोस अर्थात छत्तीस किलोमीटर का चक्कर लगाकर अपनी ससुराल पनेर आ पहुंचे। तेजाजी पनेर पहुंचे तब शाम का समय था। पनेर गढ़ के दरवाजे बंद हो चुके थे। तेजाजी जब पनेर के कांकड़ पहुंचे तो एक सुंदर सा बाग दिखाई दिया। तेजाजी भीगे हुए थे। बाग के दरवाजे पर माली से दरवाजा खोलने का निवेदन किया। माली ने कहा, बाग की चाबी पेमल के पास है, मैं उनकी अनुमति बिना दरवाजा नहीं खोल सकता। कुंवर तेजा ने माली को कुछ रुपये दिए तो झट ताला खोल दिया। रात भर तेजाजी ने बाग में विश्राम किया और लीलन ने बाग में घूम घूम कर पेड़ पौधों को तोड़ डाला। बाग के माली ने पेमल को परदेशी के बारे में और घोड़ी द्वारा किए नुकसान के बारे में बताया। पेमल की भाभी बाग में आकर पूछती है कि परदेशी कौन है, कहाँ से आया है और कहाँ जाएगा। तेजा ने परिचय दिया कि वह खरनाल का जाट है और रायमल जी के घर जाना है। पेमल की भाभी माफी मांगती है और बताती है कि वह उनकी छोटी सालेली है। सालेली ने पनेर पहुंचकर पेमल को खबर दी।
तेजाजी पनेर पहुंचे। पनिहारियां सुंदर घोड़ी पर सुंदर जवई को देखकर हर्षित होती है। तेजा ने रायमल जी का घर पूछा। सूर्यास्त होने वाला था। उनकी सास गायें दूह रही थी। तेजाजी का घोड़ा उनको लेकर धड़धड़ाते हुए पिरोल में आ घुसा। सास ने उन्हें पहचाना नहीं। वह अपनी गायों के डर जाने से उन पर इतनी क्रोधित हुई कि सीधा श्राप ही दे डाला, जा, तुझे काला सांप खाए। तेजाजी उसके श्राप से इतने क्षुब्ध हुए कि बिना पेमल को साथ लिए ही लौट पड़े। तेजाजी ने कहा, यह नुगरों की धरती है, यहाँ एक पल भी रहना पाप है। अपने पति को वापस मुड़ते देख पेमल को झटका लगा। पेमल ने पिता और भाइयों से इशारा किया कि वे तेजाजी को रोकें। श्वसुर और साले तेजाजी को रोकते हैं, पर वे मानते नहीं हैं। वे घर से बाहर निकल आते हैं। पेमल की सहेली लाछा गुजरी का घर रूपनगढ़ से लगभग दो किलोमीटर पर था। लाछा गुजरी ने पेमल को तेजाजी से मिलवाने का यत्न किया। वह ऊँटनी पर सवार हुई और रास्ते में मीना सरदारों से लड़ती जूझती तेजाजी तक जा पहुंची। उन्हें पेमल का संदेश दिया, अगर वो उसे छोड़कर गए तो वह जहर खाकर मर जाएगी। उसके माँ बाप उसकी शादी किसी और के साथ तय कर चुके हैं। लाछा बताती है, पेमल तो मरने ही वाली थी, वही उसे तेजाजी से मिलाने का वचन देकर रोक आई है। लाछन तेजाजी को वापस ले आती है, परंतु उसके समझाने पर भी तेजाजी पर कोई असर नहीं होता है। पेमल अपनी मां को खरी खोटी सुनाती है। पेमल कलपती हुई आकर लीलन के सामने खड़ी हो गई। पेमल ने कहा, आपके इंतजार में मैंने इतने वर्ष निकाले। मेरे साथ घर वालों ने कैसा बर्ताव किया यह मैं ही जानती हूँ। आज आप चले गए तो मेरा क्या होगा? मुझे भी अपने साथ ले चलो। मैं आपके चरणों में अपना जीवन न्यौछावर कर दूंगी। पेमल की व्यथा देखकर तेजाजी पोल में रुके। सभी ने पेमल के पति को सराहा। शाम के समय सालों के साथ तेजाजी ने भोजन किया। देर रात तक औरतों ने जमवाई गीत गाए। पेमल की खुशी का कोई ठिकाना नहीं था। तेजाजी पेमल से मिले। अत्यंत रूपवती थी पेमल। दोनों बतरस में डूबे थे कि लाछा की आहट सुनाई दी। लाछा गुजरी ने तेजाजी से गुहार लगाई कि मेर के मेना डाकू उसकी गायों को चुरा कर ले गए हैं। अब उनके सिवाय उसका कोई मददगार नहीं। आप मेरी सहायता कर अपने क्षत्रिय धर्म की रक्षा करो, अन्यथा गायों के बछड़े भूखे मर जाएंगे। तेजाजी ने कहा, राजा व भौमिया को शिकायत करो। लाछा ने कहा, राजा कहीं गए हुए हैं और भौमिया से दुश्मनी है। पनेर में एक भी मर्द नहीं है जो लड़ाई के लिए चाई करे। तेजाजी ने कहा कि तुम्हारी गायें मैं लाऊंगा। तेजाजी फिर अपनी लीलन घोड़ी पर सवार हुए। पांचों हथियार साथ लिए। पेमल ने घोड़ी की लगाम पकड़कर कहा कि मैं साथ चलूंगी।
लड़ाई में घोड़ी थाम लूंगी। तेजा ने कहा, पेमल जिद मत करो, मैं क्षत्रिय धर्म का पालक हूँ। मैं अकेला ही मेना डाकुओं को हराकर गायें वापस ले आऊंगा। तेजाजी के आदेश के सामने पेमल चुप हो गई। पेमल अंदर ही अंदर कांप भी रही थी। वह बुबुदाने लगी। डूंगर पर डेंडी नहीं, मेहा अंधेरी रात, पग पग कालो नाग, मती सिधारो नाथ। अर्थात पहाड़ों पर रास्ता नहीं है, वर्षात की अंधेरी रात है और पग पग पर काला नाग दुश्मन है, ऐसी स्थिति में मत जाओ। तेजाजी धर्म के पक्के थे, सो पेमल की बात नहीं मानी और पेमल से विदाई के लिए कहा। पेमल ने तेजाजी को भाला सौंपाकर विदा किया। वहां से तेजाजी ने भाला, धनुष, तीर लेकर लीलन पर चढ़ उन्होंने चोरों का पीछा किया। वर्तमान सुरसुरा नामक स्थान पर उस समय घना जंगल था। रास्ते में वे जब चोरों का पीछा कर रहे थे, उसी दौरान उन्हें एक काला नाग आग में घिरा नजर आया। उन्होंने नाग को भाले द्वारा आग से बाहर निकाला, जो इच्छाधारी नाग बालू उर्फ बासक नाग था। बासक नाग जोड़े के बिछुड़ जाने कारण अत्यधिक क्रोधित हुआ। बासक नाग ने उन्हें शाबाशी देने बजाय ये कहा कि मैं तुझे डसूंगा। तेजाजी ने कहा, मरते, डूबते व जलते को बचाना मानव का धर्म है। मैंने तुम्हारा जीवन बचाया है, कोई बुरा काम नहीं किया। भलाई का बदला बुराई से क्यों लेना चाहते हो? नागराज को कहा, लीलन के पैरों से दूर खिसक जाओ वरना कुचले जाओगे। नागराज ने फुंकार कर दोष दिया कि वे उसकी नाग की योनि से मुक्ति में बाधक बने। बासग नाग ने कहा, मुझे मरने से बचाने पर तुम्हें क्या मिला? मैं जोड़े से बिछुड़ गया तथा बूढ़ा व असहाय हो गया था। मेरा बुढ़ापा बड़ा दुखदायी होगा, मेरी मुक्ति के लिए मैं जल जाना चाहता था। शूरा, तूने मेरी जिंदगी बेकार कर दी। मुझे आग में जलने से रोककर तुमने अनर्थ किया है। मैं तुझे डसूंगा तभी मुझे मोक्ष मिलेगा। तेजाजी ने प्रायश्चित स्वरूप नागराज की बात मान ली और उन्होंने नागराज को वचन दिया कि लाछा गुजरी की गायें चोरों से छुड़ाकर उसके सुपुर्द करने के बाद नागराज के पास लौट आएंगे। पर नागराज को विश्वास नहीं होता है। तब तेजाजी ने विश्वास दिलाया कि मैं धर्म से बंधा हूँ। सूरज, चांद व सूखे खेजड़े की साख भरकर वचन देते हैं कि मैं हर हाल में वापस लौटूंगा। मेरा वचन पूरा नहीं करूं तो समझना मैंने मेरी मां का दूध ही नहीं पिया है। वीर तेजाजी वापस लौट आने का वचन देकर सुरसुरा की घाटी में पहुंचते हैं। सुरसुरा से 15 से 16 किलोमीटर दूर मंदावारिया की पहाड़ियों में डाकू दिखाई दिए। तेजाजी ने डाकुओं को ललकारा। वहां डाकुओं के साथ भयंकर संघर्ष होता है। तेजाजी ने बाणों से हमला किया। कुछ डाकू ढेर हो गए, कुछ भाग गए और कुछ डाकुओं ने आत्मसमर्पण कर दिया। तेजा का पूरा शरीर घायल हो गया और तेजा सारी गायों को लेकर पनेर पहुंचे और लाछा गुजरी को सौंप दी।
लाछा गुजरी को सारी गायें दिखाई दी पर गायों के समूह में काना केरडा नहीं दिखा तो वह उदास हो गई और तेजा को वापस जाकर लाने के लिए बोला। तेजाजी वापस गए। पहाड़ी में छुपे मेना डाकुओं पर हमला बोल दिया व बछड़े को ले आए। इस लड़ाई में तेजाजी का शरीर छलनी हो गया। बताते हैं कि लड़ाई में 150 डाकू मारे गए जिनकी देवली मंदावारिया की पहाड़ी में बनी है। सब डाकुओं को मारकर तेजाजी विजयी होकर वापस पनेर आए। तेजाजी लाछा गुजरी को काना केरडा सौंप कर वचनबद्धता के अनुसार लीलन घोड़ी से बोले कि तुम वापस उस जगह चलो जहां मैं वचन देकर आया हूँ। तेजाजी सीधे बासग नाग के इंतजार स्थल पर आते हैं। बासग नाग से बोलते हैं कि मैं मेरा वचन पूरा करने आया हूँ, तुम अब अपना वचन पूरा करो। नागराज का हृदय कांप उठा। नागराज ने कहा, तेजा नाग कुंवारी जगह बिना नहीं डसता। तुम बुरी तरह लहूलुहान हो, तुम्हारे रोम रोम से खून टपक रहा है। मैं कहाँ डसूं? तेजाजी ने कहा, अपने वचन को पूरा करो। मेरे हाथ की हथेली व जीभ कुंवारी हैं, मुझे डस लो। नागराज ने कहा, तेजा तुम शूरवीर हो। मैं तुम्हारी ईमानदारी और बहादुरी पर प्रसन्न हूँ। मैंने पीढ़ी पीढ़ी का बैर चुकता कर लिया। अब तुम जाओ। धन्य है तेजा तुम्हारे माता पिता, धन्य है तुम्हारी शूरवीरता और प्राण। आज कालिया हार गया और धौलिया जीत गया। मैं तुम्हें जीवन दान देता हूँ। मैं प्रसन्न होकर तुम्हें वरदान देता हूँ कि तुम अपने कुल के एकमात्र देवता कहलाओगे। कुल के देवता के रूप में पूजे जाओगे। आज के बाद काला सर्प का काटा हुआ कोई व्यक्ति यदि तुम्हारे नाम की तांती बांध लेगा तो उसका पान उतर जाएगा। किसान खेत में हलोतिया करने से पहले तुम्हारे नाम की पूजा करेगा और तुम कलयुग के अवतारी देवता माने जाओगे। यही मेरी अमर आशीष है। तेजाजी ने कहा, मैं अपने वचन पर अटल हूँ, तुम अपने वचन को पूरा करो। नाग को उनके क्षत विक्षत शरीर पर दंश रखने भर को भी जगह नजर नहीं आई और अंततः तेजाजी ने अपनी जीभ पर सर्प दंश झेल कर अपने वचन की रक्षा की। तेजाजी ने नजदीक ही ऊंट चराते रेबारी आसू देवासी को बुलाया और कहा, भाई आसू देवासी, मुसीबत में काम आने वाला ही घर का होता है, तू मेरा एक काम पूरा करना। मेरी इहलीला समाप्त होने वाली है, मेरा रुमाल व ये समाचार रायमल जी मेहता के घर ले जाना और मेरे सास ससुर को पावा धोख कहना। पेमल को मेरे प्यार का रुमाल दे देना, सारे गांव वालों को मेरा राम राम कहना और जो कुछ यहाँ देख रहे हो पेमल को बता देना और कहना कि तेजाजी कुछ पल के मेहमान हैं।
लीलन घोड़ी की आंखों से आंसू टपकते देख तेजाजी ने कहा, लीलन तू धन्य है। आज तक तूने सुख दुख में मेरा साथ निभाया। मैं आज हमेशा हमेशा के लिए तुम्हारा साथ छोड़ रहा हूँ। तू खरनाल जाकर मेरे परिवार जनों को आंखों से समझा देना। आंसू देवासी सीधे पनेर में रायमल जी के घर गया और पेमल को कहा, राम बुरी करी पेमल, तुम्हारा सूरज छुप गया। तेजाजी बलिदान को प्राप्त हुए। मैं उनका मेमद मोलिया लेकर आया हूँ। तेजाजी के बलिदान का समाचार सुनकर पेमल के आंखों के आगे अंधेरा छा गया। उसने मां से सत का नारियल मांगा, सोलह श्रृंगार किए, परिवार जनों से विदाई ली और सुरसुरा जाकर तेजाजी के साथ सती हो गई। पेमल जब चिता पर बैठी तब लीलन घोड़ी को संदेश देती है कि सत्य समाचार खरनाल जाकर सबको बतला देना। कहते हैं कि अग्नि स्वतः ही प्रज्वलित हो गई और पेमल सती हो गई। लोगों ने पूछा कि सती माता तुम्हारी पूजा कब करें तो पेमल ने बताया कि भादवा सुदी नवमी की रात्रि को तेजाजी धाम पर जागरण करना और दशमी को तेजाजी के धाम पर उनकी देवली को धौक लगाना, कच्चे दूध का भोग लगाना। इससे मनपसंद कार्य पूर्ण होंगे। यही मेरी अमर आशीष है। लीलन घोड़ी सती माता के हवाले अपने मालिक को छोड़ अंतिम दर्शन पाकर सीधी खरनाल की तरफ रवाना हुई। परबतसर के खारिया तालाब पर कुछ देर रुकी और वहां से खरनाल पहुंची। खरनाल गांव में लीलन खाली पीठ पहुंची तो तेजाजी की भाभी को अनहोनी की शंका हुई। लीलन की शक्ल देख पता लग गया कि तेजाजी संसार छोड़ चुके हैं। तेजाजी की बहन राजल बेहोश होकर गिर पड़ी, फिर खड़ी हुई और माता पिता भाई भोजाई से अनुमति लेकर मां से सत का नारियल लिया और खरनाल के पास ही पूर्वी जोहड़ में चिता चिनवाकर भाई की मौत पर सती हो गई। भाई के पीछे सती होने का यह अनूठा उदाहरण है। राजल बाई को बाघल बाई भी कहते हैं। राजल बाई का मंदिर खरनाल में गांव के पूर्वी जोहड़ में है, जिसे बांगुरी माता का मंदिर कहते हैं। तेजाजी की प्रिय घोड़ी लीलन भी दुख नहीं झेल सकी और अपना शरीर छोड़ दिया। लीलन घोड़ी का मंदिर आज भी खरनाल के तालाब के किनारे पर बना है। वीर तेजाजी लोकदेवता, कृषि कार्यों के उपकारक देवता, प्रणवीर, युद्धवीर, सत्यवीर, परमार्थी, वीर शिरोमणि थे।